हेलो बच्चों, मैं Sunita Bairwa, Nav Bharti परिवार में आपका स्वागत है। बच्चों, आज हम पढ़ेंगे क्लास फिफ्थ की english का चैप्टर नंबर फोर, जिसका नाम है school is a temple, यानी कि जो विद्यालय है हमारा वह मंदिर के समान है या मंदिर है। तो बच्चों शुरू करते हैं हमारा चैप्टर पढ़ना। Do you like wearing clean और डर्टी क्लोथ्स? हम किस प्रकार के कपड़ा कपड़े पहनना पसंद करते हैं, साफ या गंदे? Do you like sitting in a clean room और अ डर्टी रूम? हम किस प्रकार के रूम में बैठना पसंद करेंगे, गंदे रूम में या साफ रूम में? If you find there is some rubbish, waste paper, wrappers और wrappers of candies etcetera lying on the floor around you, what do you what what would you do? अगर हम देखेंगे मतलब टॉफियों के छिलके या कोई बे, मतलब बेकार कागज़, तो आप उनको देखकर क्या करेंगे, उन्हें अपने पास रख लेंगे या उन्हें पड़े रहने देंगे या उन्हें फेंक देंगे। अ क्लासरूम, बच्चों ये एक तरीके का वार्तालाप है, इसमें कुछ बच्चे और कुछ टीचरों के बीच में कुछ बातें हैं जिससे हम सीखेंगे कि हमें किस प्रकार अपने घर की तरह अपने school को भी साफ रखना चाहिए। तो एक क्लासरूम यानी कि एक कक्षा है, स्टूडेंट्स are sitting, और बच्चे यानी कि जो school मतलब क्लास में बच्चे हैं वो बैठे हैं। राजू द क्लास मॉनिटर, और राजू नाम का जो बच्चा है वो क्लास का मॉनिटर है। क्लास मॉनिटर कौन होता है बच्चों? क्लास में है ना टीचर जो होता है वो किसी एक बच्चे को ये जिम्मेदारी दे देता है कि मेरे पीछे से अगर मतलब उनकी अनुपस्थिति में अगर कोई शैतानी करता है तो वह उसका नाम लिखे या उसे मना करे या मतलब क्लास की व्यवस्था बनाए रखे, तो उसे कहते हैं मॉनिटर। तो क्लास का एक बच्चा है राजू, जिसका राजू उसका नाम है और वो क्लास का मॉनिटर है। Notice some bits of paper lying on the floor near Manjeet. जो राजू नाम का जो बच्चा है क्लास का मॉनिटर, उसने मतलब नोटिस किए कि फ्लोर पर कागज के कुछ टुकड़े पड़े हुए हैं। किसके पास? मंजीत की सीट के पास कागज के कुछ टुकड़े गिरे हुए हैं या पड़े हुए हैं। राजू, राजू कहता है मंजीत, राजू मंजीत नाम के बच्चे से कहता है who has thrown these bits of paper in the class, कि यह कागज के टुकड़े किसने यहाँ पर फेंके हैं। मंजीत कहता है I don't know Raju, मुझे नहीं पता Raju. Maybe some boy has thrown these scraps. Raj मतलब मंजीत कहता है कि मुझे नहीं पता राजू ये किसने फेंके हैं, हो सकता है कि क्लास के कुछ लड़कों ने इसे या इन कागज के टुकड़ों को, बिट्स को फेंक दिया हो। राजू नो, राजू बोलता है नहीं। You are telling a lie. Raju Manjeet से कहता है कि नहीं तुम झूठ बोल रहे हो। When I went out of the class, जब मैं क्लास से बाहर गया था या बाहर उस टाइम मैं जब बाहर से निकला, you were writing on a paper, और तुम एक पेपर पर लिख रहे थे, यानी कि एक कागज पर तुम लिख रहे थे। राजू मंजीत को कहता है कि तुम झूठ बोल रहे हो, जब मैं क्लास से बाहर गया था तो मैंने देखा कि तुम एक कागज पर लिख रहे थे।
I am sure these are the bits of the that same paper और मुझे, और मतलब मैं श्योर हूँ कि तुमने ये वही उस, वही टुकड़े हैं, वही मतलब उसी तरीके के कागज़ के टुकड़े हैं, मतलब उसी जिस पे तुम लिख रहे थे उसी पेपर के समान के कागज़ के टुकड़े हैं, और मैं मतलब मैं श्योर हूँ कि ये उसी कागज़ के टुकड़े हैं और तुमने इन्हें फेंका है। मंजीत कहता है I didn't throw them here. Manjeet कहता है कि मैंने इन्हें यहाँ नहीं फेंका है। I threw them in the dustbin. मैंने उन कागज़ के टुकड़ों को कहाँ पर फेंका है? डस्टबिन में। बच्चों, जो राजू नाम का बच्चा होता है वो जैसे मतलब नोटिस करता है मंजीत की, मंजीत के पास में कागज़ के, मतलब मंजीत की सीट के पास में कागज़ के कुछ टुकड़े, तो वह मंजीत को बोलता है कि ये किसने फेंके? मंजीत कहता है कि ये कुछ लड़कों ने फेंक दिए होंगे। लेकिन राजू कहता है कि मैं जब बाहर गया था तो मैंने देखा था कि तुम इस तरीके के कागज़ पर लिख रहे थे और ये उसी के टुकड़े हैं। लेकिन मंजीत कहते हैं कि मैंने उस टुकड़े को कहाँ, मतलब उस पेपर को कहाँ फेंक दिया था? डस्टबिन में फेंक दिया था, मैंने इसे यहाँ पर नहीं फेंका है। राजू लाउडली मतलब चिल्लाते हुए कहता है नो नो नो, नहीं नहीं नहीं, you threw them here, तुमने ही इन्हें यहाँ पर फेंका है। Now clean the floor. Raju जो बच्चा है, जो मॉनिटर है, वो मंजीत को कहता है कि इन्हें तुमने ही यहाँ पर फेंका है और चलो तुम फर्श को साफ करो, यानी कि इन कागज के टुकड़ों को उठाओ। मंजीत कहता है when I didn't throw these bits of papers, कि जब मैंने इन टुकड़ों को यहाँ पर, मेरे कागज के टुकड़ों को मैंने फेंका ही नहीं है, तो why should I clean them, तो मैं इन्हें साफ क्यों करूं? बच्चा वो उससे बोलता है मॉनिटर कि तुम इसे साफ करो फर्श पे, मतलब जो तुमने कागज के टुकड़े फेंके हैं। तो मंजीत क्या कहता है कि जब मैंने इन टुकड़ों को यहाँ पर फेंका ही नहीं है तो मैं इन्हें साफ क्यों करूं? बोथ स्टार्ट क्वारलिंग, मतलब उन दोनों में झगड़ा, झगड़, वो दोनों झगड़ा, झगड़ना शुरू कर देते हैं। Just then the class teacher enters, और वो क्या होता है उसी वक्त कौन से उनके जो क्लास टीचर है यानी कि जो अध्यापक है वो क्लास में प्रवेश करते हैं। टीचर जो अध्यापक है उन बच्चों से बोलते हैं बॉयज लड़कों, why are you making a noise, क्यों शोर कर रहे हो तुम? मंजीत कहता है सर, जैसे क्लास टीचर उनकी क्लास में एंटर होते हैं, मंजीत नाम का बच्चा वो सर से कहता है कि sir Raju, Raju is blaming me, Raju मुझे दोष दे रहा है। मतलब जो मॉनिटर के लिए वो कहता है, शिकायत करता है मॉनिटर की कि राजू मुझे दोष दे रहा है, यानी कि मुझ पर इल्जाम लगा रहा है। He says that I have thrown these pieces of paper here, कि, कि ये जो कागज के टुकड़े हैं वो तुमने यहाँ पर फेंके हैं। मतलब मंजीत नाम का बच्चा है जिसके सीट के पास में वो बिट्स यानी कि जो कागज के टुकड़े मिले थे, वो बच्चा सर से शिकायत करते हुए कह रहा है कि सर जो मॉनिटर है राजू उसके लिए कि यह मुझे, सर मुझे है ना राजू दोष दे रहा है कि मैंने कागज के टुकड़े यहाँ पर फेंके हैं। He is telling me to clean the floor also, और मुझे ये कह रहा है कि तुमने इन तो कागज के टुकड़ों को यहाँ पर फेंका है, अब फर्श को साफ, साफ करो। It's not my job sir, और वो कहता है कि सर ये मेरा काम नहीं है, मैं इसे साफ नहीं करूंगा।
टीचर यानी कि अध्यापक कहता है boys at first be quiet and listen to me patiently, कि तुम चुप, बच्चों, लड़कों तुम शांत और धैर्य से एक बार मेरी बातें सुनो, झगड़ना बंद करो और शांति से धैर्यपूर्वक मेरी बात सुनो। Tell me if your body becomes dirty who clean it. वह मतलब मंजीत को कहता है कि तुम मुझे बताओ कि जब तुम्हारा शरीर गंदा हो जाता है तो कौन उसे साफ करता है। ऑल मतलब सारे बच्चे कहते हैं we do it ourselves sir, कि हम इसे खुद साफ करते हैं सर। अगर हमारे शरीर पे हाथ पैरों पर कोई गंदगी लग जाती है तो हम इसे खुद साफ करते हैं। Teacher, if your room is dirty it is only your mother's duty to clean it. और टीचर कहते हैं कि जब तुम्हारा रूम गंदा हो जाता है तो क्या तुम्हारी मम्मी की ही ये ड्यूटी है कि वही उसे साफ करे, या मम्मी का ही कर्तव्य है कि वही उसे साफ करे। Don't don't you clean your room, क्या तुम्हारी ये जिम्मेदारी नहीं है कि तुम उस रूम को साफ कर रहे हो। राजू कहता है यस सर, हाँ sir, I clean room, I clean my room myself. Raju कहता है, जो मॉनिटर है वो कहता है कि हाँ सर हमारी भी जिम्मेदारी है और मैं अपना रूम खुद साफ करता हूँ। टीचर गुड राजू, अच्छा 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 बेटा, उसको मतलब बढ़ावा है, उसको शाबाशी देते हुए कहता है कि गुड वेरी गुड, तुम बहुत अच्छा काम करते हो। Neha sir I also sweep my room. और नेहा नाम की जो बच्ची क्लास में है, जो कक्षा में उपस्थित है, वह कहती है सर मैं भी अपनी मम्मी का, मम्मी मतलब अपने रूम की खुद सफाई करती हूँ या अपने रूम में खुद झाड़ू लगाती हूँ। I fetch water with my mother from a well. और नेहा कहती है कि मैं अपने रूम की झाड़ू खुद लगाती हूँ और मैं अपनी मम्मी की मदद करती हूँ क्या करने में, कुएँ से पानी भरकर लाने में। I help her in the kitchen also, और मैं अपनी मम्मी की किचन में भी यानी कि रसोई घर में भी मदद करती हूँ। बिट्टू, बिट्टू नाम का बच्चा बोलता है sir I also help my father at our shop, कि मैं अपने पिताजी की मदद करता हूँ कहाँ पर, हमारी दुकान पर काम करने में। बिट्टू नाम का जो बच्चा है वो कहता है कि मैं भी, उसने नेहा की बात सुनी, राजू की बात सुनी कि वो राजू कहता है कि मैं अपने घर पे रूम की सफाई खुद करती हूँ, करता हूँ। नेहा कहती है कि मैं खुद अपने रूम की झाड़ू लगाती हूँ और अपनी मम्मी की भी मदद करती हूँ। तो बिट्टू नाम का बच्चा भी कहता है कि सर मैं भी अपने पापा की दुकान पर, मतलब हमारी जो दुकान है उस पर भी पापा की मदद करता हूँ, यानी कि उनका हाथ बटाता हूँ छोटे मोटे कामों में। Teacher very good my children, और टीचर जो अध्यापक है वो कहते हैं कि बहुत अच्छा मेरे बच्चों। We work at home ourselves and help family members. Teacher कहते हैं कि हम अपने घर पे अपने मतलब गतिविधियां जो काम होते हैं वो खुद करते हैं, बहुत सारे काम हम हमारे घर पे खुद करते हैं और अपने जो फैमिली मेम्बर यानी अपने परिवार के सदस्यों की मदद करते हैं उन कामों को करके। There we don't think whether our household activities are not are our jobs और नॉट.
और हम वहाँ पर घर के, घर का काम यानी घर की किसी गतिविधि में काम करते हुए या घर की गतिविधियाँ करते हुए अपने घर की मेंबर्स की मदद करते समय अपन ये नहीं सोचते कि वो हमारी जॉब है या नहीं है या फिर हम उनकी मदद करने के लिए कर रहे हैं। तो वहाँ पर हम ये नहीं सोचते कि वो हमारी काम है या नहीं है और हम उनको कामों को करते हैं। किस क्यों करते हैं? हमारे घर के मतलब घर की साफ़ सफाई के लिए या घर के जो सदस्य हैं उनकी मदद करने के लिए उन कामों को हम करते हैं। और वहाँ पर हम ये नहीं सोचते कि वो हमारी काम है, हमारी नौकरी है, हमारा काम है या नहीं है, हम उन कामों को ऐसे ही करते हैं। इन द सेम मैनर, और उसी प्रकार our school is like our school is also like our home, और हमारा जो स्कूल है वो हमारे घर के समान है कि जिस प्रकार हम सफाई करते समय या फिर मम्मी या पापा या भाई बहन की मदद करते समय अपन ये नहीं सोचते कि वो हमारा काम है या नहीं, उसी प्रकार हमें स्कूल में भी ऐसा ही करना चाहिए क्योंकि स्कूल भी घर के समान ही है। We live here together and study in a friendly atmosphere, और हम यहाँ पर रहते हैं और एक दोस्ताना यानी कि मैत्रीपूर्ण मैत्रीपूर्ण व्यवहार में हमारी हम यहाँ पर पढ़ाई करते हैं कि अध्यापक कहते हैं कि हमारे जो स्कूल है वह भी घर के समान ही है क्योंकि हम यहाँ पर भी बहुत समय बिताते हैं और मतलब फ्रेंडली यानी कि दोस्ताना बहुत सारे बच्चों के साथ दोस्ताना व्यवहार में व्यवहार में लंच करते हैं बच्चों के साथ, उनके साथ खेलते कूदते हैं यानी कि दोस्ताना व्यवहार में वहाँ पर पढ़ाई करते हैं। तो हमारा जो स्कूल है वह भी घर के समान ही है। Shouldn't we think of its cleanliness also, तो अगर इसकी जिम्मे मतलब हम ये सोचना चाहिए कि अगर मतलब फिर इसमें साफ़ करने की जिम्मेदारी भी हमारी ही है क्योंकि हम यहाँ पे खेलते कूदते हैं दोस्ताना व्यवहार में पढ़ाई करते हैं तो इसकी जिम्मेदारी भी जिम्मे इसकी साफ़ सफाई के बारे में भी हमें सोचना चाहिए। If we make it dirty, और अगर हम इसे गंदा करेंगे तो who will clean it, तो इसे साफ कौन करेगा। I think we should do do it ourselves. तो टीचर कहता है कि जब हम यहाँ पर दोस्ताना व्यवहार में पढ़ाई करते हैं, हम यहाँ पर रहते हैं अच्छे से मतलब बहुत सारा समय बिताते हैं, तो फिर इसकी सफाई करने की जिम्मेदारी भी हमारी होनी चाहिए। अगर हम इसे गंदा करते हैं तो इसे साफ कौन करेगा, और हमारे अनुसार हमें इसे खुद ही साफ करना चाहिए। Manjeet, yes sir I got it. और तभी मंजीत नाम का बच्चा जिसके पास में वो कागज़ के टुकड़े मिले थे या गंदगी फैली हुई थी उसके सीट के पास में, वही बच्चा कहता है यस सर मैं समझ गया। We we all we will all make our classroom and school clean. हम सब मिलकर हमारे स्कूल को साफ सुथरा और स्वच्छ बनाएंगे। ऑल मतलब सभी बच्चे बोलते हैं। द school is ours मतलब स्कूल हमारा है। लेट्स क्लीन इट, और हम चलो हम इसे साफ करते हैं केयरफुली, मतलब अच्छे से इसे साफ करते हैं। We won't leave a bit, और हम यहाँ पर एक भी कचरे का टुकड़ा नहीं छोड़ेंगे।
They all start arranging the tables and benches the then they wipe the doors and sweep the floor. और सभी बच्चे क्या करते हैं, टेबलों को व्यवस्थित करना शुरू कर देते हैं और दीवारों को पोंछना और झाड़ू निकालना, ज़मीन पर मतलब फर्श पर झाड़ू निकालना शुरू कर देते हैं, यानी कि रूम की सफाई करना स्टार्ट कर देते हैं। राजू कहता है I will remove all the cobwebs on the wall using a stool I will clean my school. Raju नाम का बच्चा कहता है कि मैं सारे जो मकड़ी के कॉबवेब्स यानी होते हैं बच्चों मकड़ी के जाले, कि मैं सारे मकड़ी को जालों को साफ कर दूंगा, किसकी सहायता से, स्टूल की सहायता से, और मैं अपने स्कूल को बिल्कुल साफ कर दूंगा, इसमें एक भी गंदगी नहीं छोड़ूंगा। Neha, I will sweep the floor and wipe the door using a broom. I will clean my school. और नेहा नाम की बच्ची कहती है कि मैं अप, है ना, रूम की मैं क्या करती हूँ, अपने रूम को साफ कर दूंगी, झाड़ू लगाऊंगी, मतलब जल्दी से अच्छी तरीके से झाड़ू लगाऊंगी और मतलब इसको मतलब जो दीवारें हैं या जो दरवाज़ा है उसको पोछे से पोंछ पोंछ कर यूजिंग अ ब्रूम यानी झाड़ू की सहायता से मैं झाड़ू निकाल कर और पोछा लगाकर अब मेरा जो क्लास रूम है उसे बिल्कुल साफ कर दूंगी, उसमें एक भी गंदगी नहीं छोड़ूंगी। और सभी बच्चे कहते हैं we will grow flower plants with teachers and aunts. बच्चे कहते हैं कि हम क्या करेंगे, मतलब हमारे शिक्षकों के साथ मिलकर जो स्कूल की जो बाईजियाँ होती हैं उनके साथ मिलकर बहुत सारे पेड़ पौधे उगाएंगे और हमारे स्कूल में हरियाली कर देंगे। School is our temple, और स्कूल हमारा मंदिर है। नॉलेज is ample, और हमारे स्कूल में नॉलेज यानी कि ज्ञान पर्याप्त है। सभी बच्चे कहते हैं कि हम जिस प्रकार राजू ने सारे मतलब कॉबवेब्स यानी मकड़ी के जो जाले होते हैं उनको साफ करा, नेहा ने मतलब सभी साफ कर दिए, झाड़ू पोछा लगाया, दरवाजे को भी पोछे से साफ किया, और सभी बच्चों ने क्या किया कि हम अपने स्कूल में पेड़ पौधे लगाएंगे जिससे वहाँ पर हरियाली रहे। तो बच्चों हमने क्या देखा कि बहुत सारे बच्चों ने मिलकर क्या किया, अपने स्कूल को साफ किया। और मतलब हमने क्या सीखा कि हमें अपनी जो कचरा होता है, जो मतलब कैंडीज़ का जो रैपर्स होते हैं, टॉफ़ी के जो टुकड़े मतलब जो छिलके होते हैं या किसी भी तरीके का जो कचरा होता है, हमारी बुक्स और जो कॉपी किताब के जो कचरे होते हैं, हमें उन्हें इस तरीके से जिस प्रकार हम घर पर बाहर नहीं फेंक देते, उन्हें डस्टबिन में डालते हैं, एक व्यवस्थित व्यवस्थित स्थान पे रखते हैं, उसी प्रकार हमें क्या करना चाहिए, किसी भी छोटे मोटे कचरे को उसे कहाँ फेंकना चाहिए, डस्टबिन में फेंकना चाहिए, ताकि स्कूल में भी गंदगी ना रहे। क्योंकि स्कूल साफ़ सुथरा रहेगा तभी तो, क्योंकि हम वहाँ पर बहुत सारा समय बिताते हैं, दोस्ताना व्यवहार में पढ़ाई करते हैं, तो हमारी ये जिम्मेदारी बनती है कि हम वहाँ पर कचरा ना करें, क्योंकि हम बहुत सारा समय वहाँ पर बिताते हैं। और अगर हम वहाँ पर गंदगी फैलाएंगे तो उसकी बीमारियाँ किसे लगेगी, गंदगियों से क्या होती है, बीमारियाँ होती है, और वो बीमारियाँ किसे लगेगी, हमें ही लगेगी। तो हमने इस पाठ से क्या सीखा कि हमें अपने घर की ही तरह स्कूल को भी साफ सुथरा बनाया रखना चाहिए और सभी बच्चों के साथ भाईचारे से रहना चाहिए, किसी के साथ झगड़ा नहीं करना चाहिए, सबको प्यार से समझाना चाहिए कि हम किस प्रकार अपने स्कूल को साफ रख सकते हैं।
फिर उन बच्चों के जब उन बच्चों ने इतनी साफ सफाई करी तो उनके जो अध्यापक है वो कहते हैं यू आर ऑल राइट, कि आप सब लोग सही बोल रहे हो, आप बिल्कुल सही हो। Let's make our school bright, हम चलो हमारे स्कूल को हम उज्जवल या साफ सुथरा बनाते हैं बनाते हैं। इफ वी आर ड्यूटीफुल, और अगर हम कर्तव्य परायण होंगे, कि अगर हम कर्तव्य को पालन करने वाले होंगे, हमारी जिम्मेदारियों को समझने वाले होंगे, भारत विल बी ब्यूटीफुल। जब हम कर्तव्य परायण होंगे यानी ड्यूटीफुल होंगे तभी हमारा जो भारत देश है वो स्वच्छ बनेगा। तो हमने देखा बच्चों कि किस प्रकार बहुत सारे बच्चों ने अपने स्कूल की अपनी जो क्लास है उसको साफ किया, किस प्रकार वहाँ पे पेड़ पौधे लगाने की लगाने के लिए कहा कि हम शिक्षकों और बाइजों के साथ मिलकर लगाएंगे, किस प्रकार जो मकड़ी के जाले होते हैं, किस प्रकार बेंचों को व्यवस्थित करा। उसी प्रकार हमें शिक्षा मिलती है, हमें सीखते हैं कि हमें भी अपनी क्लास में हमारे स्कूल को साफ़ सुथरा बनाना बना मतलब क्लास को भी और स्कूल को भी साफ़ सुथरा बनाए रखना चाहिए और वहाँ पर कि कचरा जो होता है वो हर जगह नहीं फेंकना चाहिए, उसे डस्टबिन पे फेंकना चाहिए। तो बच्चों आज हमने पढ़ा हमारा पार्ट स्कूल इज टेम्पल। अब हम इसके शब्दार्थ देखते हैं। Scraps, small pieces of paper, cloth etcetera, यानी कि टुकड़े। Blame, to stay और think that someone did something wrong, आरोप लगाना। Household, connected with a house यानी कि घरेलू। Remove, to take away something from its place, हटाना। Cobweb, a structure made by spiders to catch insect, मकड़ी का जाल। Broom, a brush with a long handle used for cleaning the floor, झाड़ू। एम्पल, मोर देन इनफ यानी कि प्रचुर। तो बच्चों आज हमने आज हमने पढ़ा हमारा part school is a temple. अगली वीडियो में मिलते हैं अगले चैप्टर के साथ। Thank you so much.